Hello guys, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. Myself Anjali Namdev और हम आज पढ़ेंगे cultivation of pigeon pea के बारे में। इसके पहले हमने पढ़ा था कल्टीवेशन ऑफ चिकपी के बारे में। यदि आपने हमारा पहला वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे जाकर अच्छे से देखिए और जितने भी क्रॉप्स के बारे में मैंने बताया है उनको अच्छे से पढ़ें। सारे क्वेश्चंस उसी से बेसिक बेस से ही आएंगे, उसी से रिलेटेड ही क्वेश्चन आएंगे। और आप हमारे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो कि इम्पोर्टेंट डाटा है जो कि आपको पूछा जाता है एग्ज़ाम्स में, तो वो इससे इसमें बहुत ज़्यादा इससे पूछा जाने के चांसेस हैं। ठीक है, सो हम बात करेंगे यदि आप ICAR JRF ASRB NET SRF ARS exam की preparation कर रहे हैं तो आप अपनी preparation हमारे साथ कर सकते हैं, जिसमें कोर्स का प्राइस ओनली वन थाउजेंड रुपीज़ रहेगा। आपको इसमें कंप्लीट सिलेबस कवर कराया जाएगा, नोट्स पीडीएफ फॉर्म में दिए जाएंगे, लेक्चर वीडियोस रहेंगे, क्वेश्चन पेपर्स दिया जाएगा, मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा और आपको इन एग्ज़ाम्स के अलावा भी और एग्ज़ाम्स में आपको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। यदि आप इंटरेस्टेड हैं हमारे कोर्स पर कोर्स परचेज़ करने के लिए तो आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें। सो <clears throat> हम स्टार्ट करते हैं pigeon pea. आप देख रहे हो pigeon pea का प्लांट है यहाँ पे, है ना। pigeon pea, ये pigeon pea दिख रहा होगा आप लोगों को। ये pigeon pea, pigeon pea मतलब कि इसको हम अरहर के नाम से भी जानते हैं। अरहर, रेड राम, tur, इसके नाम से भी इसको जाना जाता है, है ना। ये क्या होती है, एक pulses crops है। pulses crops में क्या, ये देखिए ये pigeon pea है, इसको हम लोग अरहर, tur और रेड राम के भी नाम से जाना जाता है। फिर इसका बोटेनिकल नेम की बात करेंगे तो बोटेनिकल नेम है केजनस केजान, केजनस केजान, ठीक है। लेकिन उसको भी टू टाइप से बांटा गया है। अर्ली मैच्योरिंग जो pigeon pea है उसको केजनस फ्लेवस का बोटेनिकल नेम दिया गया है और जो लेट लेट मैच्योरिंग है वो उसको बोला गया है केजनस केजान बाइकलर। फैमिली की बात करेंगे सो फैमिली क्या है इसकी, लेग्यूमिनेशी, ठीक है। जितनी भी pulses crops है सारी लेग्यूमिनेशी के अंदर आती है, या हम इसको फैबेसी या इसको पेपेलियोनेसी भी बोला जाता है। क्रोमोसोम नंबर जो इसका है वो two N is equal to twenty two है। ओरिजिन की बात करें तो इसका जो ओरिजिन है वो है अफ्रीका। कहाँ इसका ओरिजिन? अफ्रीका में है। इन्फ्लोरिसेंस जो बात करें कि जो pigeon pea का इन्फ्लोरिसेंस होता है वो एक्सिलरी रेसिम टाइप का होता है, जो कि आप इसमें देख रहे हो। यहाँ पे एक फोटो लगाई गई है एक्सिलरी रेसिम का, इसका इन्फ्लोरिसेंस इस टाइप से होता है, ठीक है। सो ये है इन्फ्लोरिसेंस। फिर हम बात करेंगे जो केजेनस है, है ना, अरहर का जो बोटेनिकल नेम है pigeon pea का केजनस फ्लेवस, जैसे केजनस के जान, तो केजनस जो है वो डेराइव किया गया है फ्रॉम मलाय वर्ड। कहाँ से लिया गया है? मलाय वर्ड से, जिसको बोला जाता है कैचंग या कैटचांग भी बोला जाता है। इसका मतलब होता है पॉड और बीन्स से। क्या इसका मतलब होता है? केजनस जो है डेराइव किया गया, कभी कभी पूछ जाता है एक कैजिनस जो वर्ड है वो डराइव किया गया किससे, लैटिन लैंग्वेज से, लैटिन लैंग्वेज से, ग्रीक लैंग्वेज से, ठीक है, मलाय वर्ड से, नन ऑफ this. तो किससे लिया गया आपका, मलाय वर्ड से लिया गया है। फिर बात करोगे कि मीनिंग, जिसका मतलब क्या होता है, पोड और वीन से। फिर हम बात करेंगे जो अरहर जो रहता है, ठीक है, arhar works as mini minimum fertilizer crop. Minimum fertilizer crop के भी नाम से जाना जाता है इसको। मिनिमम फर्टिलाइज़र क्रॉप के नाम से इसलिए जाना जाता है क्योंकि इसको कम फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट होती है, ज़्यादा इसको ज़रूरत नहीं होता है ना। फिर it is often cross pollinated crop. ये कैसी क्रॉप होती है, ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है, ठीक है। एक होता, अब हमने पढ़ा है सेल्फ पॉलिनेशन और सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप और क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप। तो यदि क्या होता है, एवरेज क्रॉस पॉलिनेशन ट्वेंटी परसेंट, मतलब कि जब किसी क्रॉप में सेल्फ पॉलिनेशन एट्टी परसेंट होता है और क्रॉस पॉलिनेशन पाँच से ज़्यादा परसेंट या बीस परसेंट तक होता है तो उसको हम बोल देते हैं क्रॉ ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप, ठीक है। तो ये होता है आपका ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप, जिसमें कि एवरेज क्रॉप पॉलिनेशन जो होता है वो कितना होता है, ट्वेंटी परसेंट होता है। अब प्लांट प्रोड्यूसेस मैनी फ्लावर, बहुत सारे फ्लावर प्रोड्यूस करते हैं, of which only ten percent set pods. क्या होते हैं जो कि टेन परसेंट सेट पॉट्स होते हैं। It is C three plant. ये कैसा प्लांट है आपका, ये सी थ्री प्लांट है, लॉन्ग डे प्लांट है। अब जर्मिनेशन इसमें क्या होता है, इसमें जर्मिनेशन जो होता है हाइपोजियल जर्मिनेशन, सेल के अंदर ही इसका जर्मिनेशन होता है, जो कि आप इसमें देख रहे हो हाइपोजियल जर्मिनेशन। ये है एक कोई सीड की आपने सोइंग की, हाइपोकोटाइल आया, एपिकोटाइल यहाँ से ये आ गया, उसके बाद आप देख रहे हो एपिकोटाइल, ठीक है। फिर आपका क्या हो गया यहाँ पे रूट डेवलप हो गया, कॉटिलिडीन बन गया, ये क्या है हाइपोकोटाइल। तो ये पूरा जो जर्मिनेशन होता है इसको हम क्या बोल देते हैं, हाइपोजियल जर्मिनेशन। अब जो रूट सिस्टम है इसमें कैसा पाया जाता है, ये देख रहे हो रूट कैसी है इसकी, टैप रूट। अब टैप रूट के बारे में हमने इसके पहले जो क्रॉप पढ़ी थी चिकपी, उसमें हमने डिस्कस किया था बहुत अच्छे से कि टैप रूट सिस्टम कैसा है। तो ये क्या है, ये केजनस किसान इसमें भी पाया जाता है टैप रूट सिस्टम pigeon pea में। अब हम मेन जो बात करेंगे कि प्रोटीन कंटेंट कितना पाया जाता है इसमें, प्रोटीन कंटेंट बहुत ज़रूरी है, इसकी बात करेंगे तो इसमें पाया जाता है ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। फिर हम नेक्स्ट बात करें कि प्लांट के कैरेक्टर्स, तो हम दो चीज़ से बात करते हैं, ठीक है। दो हमने पढ़ा, केजनस बाइकलर और केजनस केजान फ्लेवर्स, ठीक है। सो इसमें <clears throat> केजनस केजान फ्लावर्स और बाइकलर, ठीक है। तो अरहर का जो बोटेनिकल नेम है केजनस केजान बाइकलर और केजनस फ्लेवस तुर का है। अब हमने बात की कि जो केजनस केजान बाइकलर है वो लेट मैच्योरिटी क्रॉप है, लेट मैच्योरिंग क्रॉप है, जबकि केजनस जो फ्लेवर्स है वो क्या है, अर्ली मैच्योरिंग क्रॉप है, ठीक है। इसको हम केजनस बाइकलर को अरहर के नाम से जाना जाता है और इसको बोलते हैं तुर, ठीक है। फिर प्लांट की हाइट बात करें तो अरहर के जो प्लांट की हाइट होती है वो होती है पाँच से छः सेंटीमीटर, जबकि तुर की बात करेंगे कि तुर के प्लांट की हाइट हो सॉरी पाँच से छः मीटर होती है और तुर के प्लांट की बात करोगे तो दो से तीन मीटर इसकी हाइट होती है। फिर फ्लावरिंग की बात करेंगे तो इसमें फ्लावरिंग कब आती है, दिसंबर से फरवरी के टाइम पे इसमें क्या होती है, फ्लावरिंग आती है, ठीक है, फ्लावर्स आने स्टार्ट होते हैं। जबकि तुर में क्या होता है, सितंबर से अक्टूबर में, सितंबर से नवंबर के बीच में क्या आ जाता है, फ्लावर आ जाते हैं। रेड बीन्स, उसमें क्या होता है, जो अरहर का प्लांट होता है उसमें रेड बीन्स प्रेजेंट रहता है, जबकि तुर में बात करोगे तो इसमें रेड बीन्स क्या रहते हैं, एब्सेंट रहते हैं। पॉड मैच्योरिटी, इसमें जो पॉड का मैच्योरिटी टाइप होता है वो होता है सिनकोराइज्ड, ठीक है, सिनकोराइज्ड होता है, जबकि इसमें डिफरेंट डिफरेंट होता है। अब ग्रेन पर पॉड, अब पॉड की बात करोगे कि ये जो पॉड है इसमें ग्रेन कितने होते हैं, तो जो अरहर का प्लांट रहेगा उसमें पाँच से सात जो पॉड रहेंगे, ठीक है, इसमें जो सात पाँच से सात क्या रहेंगे, इसमें ग्रेन रहते हैं, मोर बहुत ज़्यादा रहते हैं इसमें। जबकि तुर की बात करोगे तो इसमें कितने रहते हैं, तीन से चार नंबर के इसमें क्या होते हैं, पॉड रहते हैं, एक पर पॉड रहता है, ठीक है, तीन से चार ग्रेन पर पॉड प्रेजेंट रहते हैं। मैच्योरिटी की बात करोगे तो मैच्योरिटी की बात करने में आएंगे कि ये लेट मैच्योर क्रॉप है, कितने दिन में ग्रो मैच्योर होती है ये, एक सौ पचास से एक सौ अस्सी दिन में। जबकि तुर की बात करोगे तो ये इसकी अर्ली मैच्योरिटी होती है, सौ से डेढ़ सौ दिन में ये क्या हो जाती है, मैच्योर हो जाती है। कल्टीवेशन की बात करोगे तो ये कहाँ पे कल्टीवेटेड की जाती है अरहर क्रॉप, अरहर क्रॉप कल्टीवेटेड की जाती है नॉर्थ इंडिया में। जो नॉर्थ इंडिया साइड में अरहर की क्रॉप को ग्रो किया जाता है, जबकि तुर की क्रॉप को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ग्रो किया जाता है कि कहाँ किया जाता है ये, साउथ इंडिया में। अब पीटल, पीटल ठीक है, ये आपने पढ़ा होगा, ये पीटल क्या होता है, फ्लावर का ही एक पार्ट होता है, ठीक है, एंड्रोशियम, गाइनोशियम, सेपल, पीटल, ये सब क्या होता है, ये इनके फ्लावर का पार्ट होता है। फ्लावर जो इस पर अरहर की बात करेंगे तो पीटल कैसे होते हैं, इसमें लार्ज होते हैं, बड़े होते हैं, जबकि तुर में पीटल कितने कैसे होते हैं, स्मॉल होते हैं, ठीक है।
फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे कि क्लाइमेट इसमें कैसा रिक्वायरमेंट होता है। इसमें क्लाइमेट की सॉरी क्लाइमेट जो रहता है इसमें tropical and sub tropical climate इसको रिक्वायरमेंट होती है इसको, ठीक है। उसके बाद टेम्परेचर की बात करें कि इसको टेम्परेचर कितना चाहिए रहता है, तो 26 से 30 degree Celsius for many for rainy season. यदि रेनी सीजन में ही हम लगा रहे हैं, ठीक है, खरीफ में लगा रहे हैं, जून से एक्टिव अक्टूबर तक का टाइम पे वो ग्रो कर रहा है, तो कितना उसको टेम्परेचर चाहिए है, 26 से 30 डिग्री सेल्सियस। यदि वो हम नवंबर से मार्च के बीच में लगा रहे हैं, मतलब कि पोस्ट रेनी, मतलब कि रेनी सीजन के बाद में करें, तो उसको हमको टेम्परेचर कितना चाहिए रहता है, 17 से 22 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। एनुअल रेनफॉल, एनुअल रेनफॉल की बात करेंगे तो कितना उसको चाहिए रहता है, 600 से 1400 मिलीमीटर, 600 टू 1400 मिलीमीटर्स को एनुअल रेनफॉल। अब इतनी रेनफॉल जब रेनी सीजन में ही ये लगा है तो ये तो पूरी कवर हो जाती है, मतलब which is 80 to 90 percent. ये इतना जो अ, हमको रेनफॉल चाहिए है, इसका 80 से 90 परसेंट रिसीव हो जाता है हमको रेनी सीजन से ही। रेनी सीजन से ही हमको 80 टू 90 परसेंट हमको क्या हो जाता है, रिसीव हो जाता है। फिर सॉइल की बात करोगे तो सॉइल हमको लाइट टेक्सचर, यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो बना है, ये पिक्चर लगी हुई है, वो कैसी है, सॉइल की लगाई हुई मैंने। वेल लाइट टेक्सचर सॉइल चाहिए है, वेल ड्रेन होना चाहिए, पीएच जो होना चाहिए इसका वो होना चाहिए 5 से 8 के बीच में, इसका क्या होना चाहिए, पीएच होना चाहिए। जो pigeon pea क्रॉप है, इट्स सेंसिटिव टू सैलिनिटी, ये क्या होती है, सैलिनिटी के लिए क्या होती है, सेंसिटिव होती है ना, जिसका पीएच होता है इज ग्रेटर देन 8 पीएच, ठीक है। सैलिनिटी के लिए क्या रहती है, ये सेंसिटिव रहती है। अब हम बात करेंगे कि जो पल्सेस क्रॉप है, जितनी भी पल्सेस क्रॉप जैसे ग्राम पी है ना, और सोयाबीन और pigeon pea, मूंग, उड़द, इन सब में बात करें तो ये वाली जो क्रॉप रहती है pigeon pea, वो मोस्ट ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप रहती है among the pulses crop. Pulses crop में ये बहुत ज़्यादा ड्रॉट टॉलरेंट, सूखा सहन करने वाली क्रॉप रहती है pigeon pea. फिर हम बात करेंगे लैंड preparation की कि लैंड preparation हम कैसे करते हैं। लैंड preparation में हम करते हैं एक प्लाउइंग चलाते हैं, एक प्लाउ किया जाता है, प्लाउ के थ्रू प्लाउइंग करते हैं, 2 से 3 हैरोइंग करते हैं और एक बार प्लांकिंग कर देते हैं, पाटा चला देते हैं। ये आप देख रहे हो, ये पूरा ये है लैंड preparation का। सोइंग टाइम की बात करूँगी तो जो सोइंग टाइम है इरिगेटेड कंडीशन में, ठीक है, इरिगेटेड कंडीशन में जब हम इरिगेशन दे सकते हैं तो हम इसको कब से करें, 1 जून से 15 जून के बीच में हमको बुआई कर देनी चाहिए। यदि रेन फेड कंडीशन में, रेन फेड कंडीशन की बात करोगे तो रेनफॉल जब स्टार्ट होती है फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई से हमको क्या करना चाहिए, इसकी सोइंग कर देनी चाहिए। फिर सीड रेट की बात करें कि सीड रेट की जो बात करेंगे, यदि सोल क्रॉपिंग में हम कोई pigeon pea को लगाए हैं तो उसकी जो सीड रेट रहेगी वो 12 से 15 किलोग्राम पर हेक्टेयर में रखते हैं। जबकि अर्ली pigeon pea में बात करेंगे तो उसके लिए हम लोग 15 से 18 किलोग्राम पर हेक्टेयर रखते हैं। Early pigeon pea, early maturing pigeon pea में, ठीक है, जैसे tur, उसमें हम लोग 15 से 18 किलोग्राम पर हेक्टेयर रखते हैं। जबकि हम लेट pigeon pea में करेंगे सीड रेट की बात तो वो रखते सीड रेट हम इधर पे 10 से 15 किलोग्राम पर हेक्टेयर। फिर बात करोगे इंटरक्रॉपिंग में, यदि हम इंटरक्रॉपिंग में लगाएंगे तो इसको हम कितना रखते हैं, 2 से 4 किलोग्राम पर हेक्टेयर रखा जाता है इंटरक्रॉपिंग में सीड रेट। आप स्पेसिंग की बात करें, स्पेसिंग कितना रखते हैं हम लोग, साठ, सिक्सटी इंटू फिफ्टीन सेंटीमीटर। सिक्सटी जो रहेगा वो क्या रहेगा, रो टू रो, और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस हम कितना रखते हैं, 15 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर प्लांट पॉपुलेशन, कभी कभी क्वेश्चन इससे आ जाता है कि जो पिजन के पी के प्लांट में प्लांट पॉपुलेशन कितना रखा जाता है, तो plant population pigeon, plant population कितना रखता है, 55,000 प्लांट्स पर हेक्टेयर। एक हेक्टेयर में कितने प्लांट्स लगेंगे इसमें, 55,000 प्लांट्स इसमें लगेंगे, ठीक है, प्लांट पॉपुलेशन की बात करोगे। फिर आता है, हम नेक्स्ट बात करेंगे सीड ट्रीटमेंट। अब सीड है, हम सोइंग के पहले हम क्या करते हैं, सीड को ट्रीटमेंट करते हैं। सीड का ट्रीटमेंट हम कैसे कर सकते हैं, should be inoculated with rhizobium, rhizobium से या पीएसबी कल्चर से, फॉस्फोरस सोल्यूबलाइजर कल्चर से हम क्या कर सकते हैं, इसको ट्रीट कर सकते हैं सीड को, जिसमें हम each at the rate 375 gram per hectare, एक हेक्टेयर में 375 ग्राम हम इसको सीड से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये देख रहे हो आप पहले क्या हुआ, ये है आपकी सीडलिंग स्टेज, क्या है इसमें, सीडलिंग स्टेज है ये प्लांट की। फिर ये क्या है स्टेज है, वेजिटेटिव स्टेज है, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है, वेजिटेटिव के बाद क्या आया, फ्लावरिंग स्टेज या पॉड डेवलपमेंट स्टेज, और ये क्या है आपका पॉड है, ठीक है। ये आपकी इसका लाइफ साइकिल है कि यहाँ पे क्या है, सीडलिंग स्टेज है, फिर वेजिटेटिव स्टेज, फिर आता है फ्लावरिंग और पॉड डेवलपमेंट स्टेज, और जब क्रॉप मैच्योर हो जाती है तो ये क्या मिलते हैं हमको, पॉड मिलता है। फिर हम बात करेंगे varieties of pigeon pea. Pigeon pea की वेराइटीज़ रिलीज इन इंडिया, जो कि इंडिया में रिलीज़ हुई हैं, वो है एक्स्ट्रा शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटी, जो बहुत ही कम दिनों में पक जाती है, वो वेराइटीज़ कौन सी है, उपास 120, Pant A three, Prabhat, I C P L eight seven, Pragati और जागृति। इसकी क्या एक्स्ट्रा शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटी है, कौन कौन सी है, उपास 120, Pant A three, Prabhat, I C P L eighty seven, Pragati, Jagrati इसकी क्या है, एक्स्ट्रा शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटीज़ है pigeon pea की। शॉर्ट ड्यूरेशन की बात करें कि शॉर्ट ड्यूरेशन में जो क्रॉप मैच्योर हो जाती है वैरायटी कौन सी है, Pusa Ageti T twenty one, T twenty one, H Y two, Pusa eighty four. ये क्या है आपकी शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटीज़ है। मीडियम ड्यूरेशन वैरायटी की बात करोगे तो H Y one, H Y three A, H Y five, Mukta इसकी क्या है, मीडियम ड्यूरेशन वाली वैरायटी है। लेट ड्यूरेशन वाली वैरायटी, लेट ड्यूरेशन वैरायटीज़ की बात करोगे तो क्या है ये, सी इलेवन, बहार, लक्ष्मी, ग्वालियर थ्री। ये क्या है आपकी late duration variety. Early variety of pigeon pea, जो अर्ली वैरायटी है pigeon pea की वो है उपास वन ट्वेंटी, उपास वन ट्वेंटी है जो कि मैच्योर, ठीक है, बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती है। हम बात करेंगे जो वर्ल्ड की फर्स्ट हाइब्रिड वैरायटी है pigeon pea की वो है आई सी पी एच एट, जो कि डेवलप की गई थी इक्रीसेट से। इक्रीसेट कहाँ है, हैदराबाद में। और ये कब डेवलप की गई थी, नाइनटीन नाइन्टी वन में। ये क्या है, world's first hybrid variety of pigeon pea is I C P H eight, developed by ICRISAT Hyderabad in nineteen ninety one. किसका यूज़ करके इसको डेवलप किया गया था, by using genetic male sterility का यूज़ करके, जी एम एस का यूज़ करके क्या किया गया था, इसको ये आई सी पी एच एट को डेवलप किया गया। फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे कुछ वैरायटीज़ के कैरेक्टर्स देख लो कि जो अर्ली मैच्योरिंग वैरायटी है जो कि एक सौ बीस दिन तक पक जाती है वो है उपास वन ट्वेंटी, मानक, पारस और प्रभात। डिटर्मिनेट टाइप की वैरायटी कौन सी है, दुर्गा, सरिता, पूसा एटी फोर, ठीक है। सुटेबल फॉर रबी प्लांटिंग, किसके लिए, रबी प्लांटिंग के लिए। मेन तो हम लोग pigeon pea को रबी वो सॉरी खरीफ सीज़न में ग्रो करते हैं, लेकिन यदि हम रबी प्लांटिंग करना चाहें तो उसके लिए अलग से वैरायटीज़ आती है, हमको उनको लगाना चाहिए पड़ेगा। जैसे कौन सी होगी, शरद, बहार, पूसा नाइन, ठीक है। ड्रॉट एंड टेम्परेचर टॉलरेंट, जो ड्रॉट को सहन कर सके, सूखा सहन कर सके, टेम्परेचर को टेम्परेचर को टॉलरेट कर सके, वो कौन सी वैरायटी है, मानक। उसके बाद हम बात करेंगे स्टर्लिटी, मोज़ेक और विल्ट रेजिस्टेंस। ये इस क्रॉप की मेजर डिजीज़ है, स्टर्लिटी, मोज़ेक डिजीज़ और विल्ट रेजिस्टेंस जो वैरायटी है वो है अमर, नरेंद्र, अरहर और आज़ाद। फिर हम बात करेंगे विल्ट रेजिस्टेंस, जो विल्ट के प्रति रेजिस्टेंट है वो वैरायटी अमर, आज़ाद, मारुति, पूसा नाइन, मुक्ता। फिर स्टर्लिटी मोज़ेक रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो वो है बहार। पोड बोरर से की रेजिस्टेंट, जो रेजिस्टेंट किसके लिए है, पोड बोरर के लिए, वो है Asha, I C P three three two, I C P one thousand nine hundred and three.
फिर हम बात करें कि इसको फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट क्या कैसे दिया जाता है, तो फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट जो रहता है एन रेशो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम के फॉर्म में दिया जाता है, जिसमें हम नाइट्रोजन 20 से 25 किलोग्राम पर हेक्टेयर, फास्फोरस 50 से 65 और 20 से 35 किलोग्राम पर हेक्टेयर के रेशियो में इसको दिया जाता है। इसके अलावा हम जिंक भी देते हैं। जिंक हम देते हैं 2 टू 4 पार्ट्स पर मिलियन के हिसाब से। जिंक को क्या करते हैं हम लोग, फोलियर एप्लीकेशन दिया जाता है। फोलियर एप्लीकेशन मतलब कि लीफ स्टेज में उसको क्या किया जाता है, उसको फोलियर दिया जाता है, स्प्रे किया जाता है खड़ी फसल पे 0.5% जिंक सल्फेट से। कैल्शियम को 0.25% लाइम के फॉर्म में दिया जाता है। Zinc deficiency in pigeon pea is rectified by spraying of 5 kilogram zinc sulphate plus 2.5 kilogram lime per hectare. यदि pigeon pea में जिंक की डेफिशिएंसी हो जाती है, जिंक की कमी आ जाती है, तो हम क्या करते हैं, pigeon pea में स्प्रे कर दिया जाता है 5 किलोग्राम जिंक सल्फेट से और 2.5 किलोग्राम लाइम पर हेक्टेयर। एक हेक्टेयर में इसका मिक्सचर करके हम उसमें क्या कर देते हैं, pigeon pea में स्प्रे कर दिया जाता है। फिर इरिगेशन, वैसे तो इरिगेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, यदि बाई चांस इरिगेशन की ज़रूरत पड़ती है तो उसको 2 से 3 इरिगेशन दिया जाता है। और ये 2 से 3 इरिगेशन हम लोग एक तो फ्लावरिंग टाइम पे देते हैं और pod borer time, sorry pod formation के टाइम पे देना बहुत क्रुशियल रहता है, ठीक है। अब वीड कंट्रोल, इसको हम लोग एलाक्लोर से करते हैं। वीड कंट्रोल, एलाक्लोर का जो कॉमन नाम है उसको लासो भी बोला जाता है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग कम करते हैं हम लोग जब प्लांट जो रहता है वो ग्रीनिश टू येलोइश कलर का कन्वर्ट हो जाता है। और हम बात करेंगे कि हार्वेस्टिंग जो है कि कब से कब कर देनी चाहिए हमको, 120 से 130 दिन के अंदर में हम इसको क्या कर देते हैं, हार्वेस्ट कर दिया जाता है। फिर हार्वेस्टिंग इंडेक्स, जो पूरी क्रॉप्स में हम बात करें कि जो पूरी क्रॉप्स में जो जितनी भी पल्सेस क्रॉप है उनमें हार्वेस्टिंग इंडेक्स सबसे कम होता है, किसका रहता है वो, इसका क्या कहते हैं, pigeon pea का रहता है, जो कि रहता है 0.19%। ये भी पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। स्टोरेज कितना रहता है, 10 से 11% मॉइस्चर में हमको क्या करते हैं, इसको स्टोरेज किया जाता है। यील्ड इसकी रखते हैं 20 से 25 क्विंटल पर हेक्टेयर में इसकी हम क्या रखते हैं, यील्ड रखी जाती है। फिर हम नेक्स्ट देखो, सो हमने क्या किया, ये देखो मैच्योर पॉड है यहाँ पे। जब ये मैच्योर पॉड हो जाता है, यहाँ पे देखो इसमें ग्रेन आने लगे हैं, ग्रेन आते हैं तो हम उसको क्या करते हैं, थ्रेसिंग की जाती है और फिर हम क्या कर देते हैं, इसको स्टोवर में स्टोर कर दिया जाता है। सो ये हमारा क्या हुआ, pigeon pea कंप्लीट हुआ इधर पे। आप हमारे वीडियो को पूरा देखें एंड तक, और यदि कोई भी डाउट होता है इससे रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम आपसे हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। और आप यदि हमारे साथ ICAR JRF और, और भी एग्ज़ाम की preparation करना चाहते हैं या आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी गई है, जिससे आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। और आप कोर्स को परचेज़ करना चाहते हैं तो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट करें। Thank you.